ना कि आधी अधूरी जो नॉलेज है वो सबसे खतरनाक हथियार होता है। तो उस हथियार के शिकार मत होना, उस, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है और आपको मिल रहे हैं सिर्फ बीस डॉलर पच्चीस डॉलर, जो कि वर्थ इट नहीं है। तरीके मैं इसमें बताने वाला हूँ क्या सही तरीके और क्या सही नहीं है। जो सही नहीं है वो सबसे पहले बता देता हूँ। मतलब स्टार्टिंग फोर्थ क्लास को है ना ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट से लेके थर्टी फाइव फोर्टी डॉलर्स तक स्टार्टिंग सैलरी मिलती है फोर्थ क्लास Power Engineer को। थर्ड क्लास को up to forty five fifty dollars per hour. Second class, फिर उसके बाद आ गया आपका wages. Power Engineer की अभी सैलरी कितनी होती है, कितने पैसे कमाते हैं, और इंटरनेशनल स्टूडेंट की कॉस्ट आपको देख के हिल जाओगे। आपको जवाब तो मिल जाएगा, पर वो जवाब कितना सही है कितना नहीं, आप अकेले उस पर अंधा विश्वास नहीं कर सकते। तो जब भी आपने फॉरेन एजुकेशन के बारे में सुना होगा कि मेरे को बाहर पढ़ने जाना विदेश में किसी कंट्री में, बहुत सुना होगा यूट्यूब पे कि रिसर्च करो, अपनी रिसर्च करो। एक्चुअल में वो रिसर्च होती क्या है, उसका मतलब क्या है और क्या उसकी इंपॉर्टेंस है, आज इस वीडियो में उसके बारे में बात करने वाले हैं, शुरू से लेकर एंड तक क्या उसका इंपॉर्टेंस है और कैसे आपको करनी है एक राइट अप्रोच रिसर्च के लिए, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलेगी। अभी रिसर्च का मतलब ये है, आपने एक course ले लिया, उस course में आपको घंटे के पंद्रह डॉलर मिलेंगे या पचास डॉलर मिलेंगे या उसके बीच में मिलेंगे, क्या उसकी पे रहने वाली है, क्या उसके फ्यूचर गोल्स रहने वाले उस course के, तो उसके ऊपर इस वीडियो में पूरी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ऐसा ना हो कि आप सोच के आओ कि मेरे को मिलेंगे पचास डॉलर और उस course की वैल्यू जब आ रहे हो आप, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है और आपको मिल रहे हैं सिर्फ बीस डॉलर पच्चीस डॉलर, जो कि वर्थ इट नहीं है। तो इस वीडियो में आपके वो सारे डाउट क्लियर हो सकते हैं, एंड तक जरूर देखना। तो सभी को मेरा नमस्कार, मेरा नाम शेखर नांदल है और मैं calgary में रहता हूँ। अभी fourth semester final year student हूँ, सेठ अपना कॉलेज है। सो जो रिसर्च होती है वो फर्स्ट स्टेप होती है, आप अपना स्टडी का प्लान करते हो जब, उसमें फर्स्ट स्टेप आपकी रिसर्च होती है। अब उस रिसर्च को आप कैसे करते हो, उससे आपका आगे का पूरा जो है करियर डिसाइड हो सकता है कि आप राइट डायरेक्शन में जाओगे या थोड़ी रॉन्ग में जाओगे या आप कहाँ पे जाओगे। तो रिसर्च करने के आपको तरीके मैं इसमें बताने वाला हूँ, क्या सही तरीके और क्या सही नहीं है। जो सही नहीं है वो सबसे पहले बता देता हूँ। जैसे यूट्यूब पे मेरी कुछ वीडियोस में कमेंट्स आए थे कि मैं, मेरा अभी मैं हूँ Power Engineering का स्टूडेंट। अब इंजीनियरिंग का स्टूडेंट होके मैं हर एक प्रोग्राम के बारे में तो कोई नहीं बता सकता, और कमेंट्स में कुछ लोगों के आए थे कि ये एक्स वाई जेड प्रोग्राम क्या स्कोप कैसा है और एक्स वाई जेड का कैसा है, यूनिवर्सिटी ऑफ calgary का कैसा है, बो वैली का कैसा है, सेठ का कैसा है। तो उसमें क्या होता है, मैं अपने प्रोग्राम के लिए बहुत अच्छे से बता सकता हूँ, बट जो दूसरे प्रोग्राम है उसके लिए आप जितना खुद से रिसर्च करोगे अच्छे मेथड्स के साथ, सही तरीके के साथ, उतना आपको बेनिफिशियल होगा, उतनी आपको जो है क्वालिटी की इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। मेरे कहने से हो सकता है या किसी और यूट्यूबर के कहने से हो सकता है, आपको जवाब तो मिल जाएगा, पर वो जवाब कितना सही है कितना नहीं, आप अकेले उस पर अंधा विश्वास नहीं कर सकते।
बोलते हैं ना कि आधी अधूरी जो नॉलेज है वो सबसे खतरनाक हथियार होता है। तो उस हथियार के शिकार मत होना, उस हथियार के विक्टिम मत बनना। उसके विक्टिम बनने से बचने के लिए मैं आपको इसमें बताता हूँ कि आप क्या क्या कर सकते हो, ताकि आपकी जो एक्सपेक्टेशन और रियलिटी जो है ना, एक्सपेक्टेशन और रियलिटी वो उसमें ज़्यादा डिफरेंस ना है जब आप किसी फॉरेन कंट्री में लैंड हो, आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट करो और जो रील वर्सेस रियल लाइफ है उसमें भी ज़्यादा डिफरेंस ना आए। तो वो सारी सब चीज़ें इसमें आपको बताई जाएंगी। सही तरीका क्या है रिसर्च का भी वो बताता हूँ, गलत तरीका मैंने बता दिया। कोई बिजनेस का स्टूडेंट है उससे आप इंजीनियरिंग का पूछोगे तो आपको ऊट पटांग जवाब मिल सकता है, इंजीनियरिंग से बिजनेस का पूछोगे तो भी आपको ऊट पटांग मिल सकता है। हाँ, जो कॉमन क्वेश्चंस होते हैं सिटी के रिलेटेड, सिटी कैसी है, ठीक है, कॉलेज कैसा है, उसके रिगार्डिंग ऑफ कोर्स आपको जो है अच्छे जवाब मिल सकते हैं, क्योंकि जो यहाँ पे रह रहा है वो आपको नो डाउट अच्छी इन्फॉर्मेशन दे सकता है। बट जो स्पेसिफिक क्वेश्चंस है उसके लिए आपको ये वीडियो बहुत हेल्प कर सकती है, मेरा ये मानना है। तो आप एंड तक बने रहो, मिस मत करना, स्किप मत करना। टू टाइम्स पे देख सकते हो, वन पॉइंट फाइव टाइम्स पे, बट एक एक बात जो है ना इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले आपको मैं एग्जांपल अगर दूंगा तो मैं किसका दे सकता हूँ, और किसी का दे नहीं सकता, मैं खुद का एग्जांपल दूंगा जो कि मैं खुद जिस जर्नी से गया हूँ। तो मैं अपने प्रोग्राम के बारे में आपको बताऊंगा। मेरा course है two year diploma power engineering और सेट में ही प्रोग्राम। तो इसी प्रोग्राम का एग्जाम्पल लेके जब आपके दिमाग में आ गया कि मेरे को ये course लेना है, एक्स वाई जेड कोई भी course हो सकता है, जो आपके दिमाग में course फाइनल हो गया तो उसकी आगे की जो स्टेप्स है रिसर्च की वो आप कैसे कर सकते हो, एक अच्छी इन्फॉर्मेशन कैसे निकाल सकते हो, उसके लिए मैं आपको टूल बताता हूँ क्या है। तो सबसे पहला तो जो है course डिसाइड करना, उसके लिए मैं आपको अपने क्या है सबसे बेस्ट मेरे को लगता है कॉलेज की वेबसाइट। तो मैं आपको सबसे पहले अपने जैसे अपने कॉलेज की सेट कॉलेज की वेबसाइट क्या है ना थोड़ा दिखाता हूँ ओवरव्यू भी कैसे है, कितनी इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पे पड़ी है, जो कि आप है ना एक बार क्लिक करके वेबसाइट पे जाओगे जब आप वेबसाइट पे, तो कितनी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे है ना फ्री में मिल रही है, और जो कि आपको कहीं और से नहीं मिलेगी, इतनी लिमिटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी बाहर से। तो, तो आपको वेबसाइट के दर्शन कराता हूँ, आ जाओ। तो जैसे ये है अपनी सेट की वेबसाइट। अभी इस सेट की वेबसाइट पे आपको कैसे नेविगेट करना वो बताता हूँ। जैसे सबसे पहले आप जाओगे प्रोग्राम्स एंड कोर्सेज में, इसमें जाके आप देखो find a program, all program आप चले गए, ठीक है। इसमें सारे आपके जितने भी है ना सारे प्रोग्राम आ गए, 565 रिजल्ट्स हैं। तो सबसे पहली बात तो किस कॉलेज में क्या प्रोग्राम हुआ आप यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद सपोज आपको इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी का कोई प्रोग्राम लेना है तो उसमें आप क्या करोगे, इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी इस पर क्लिक करोगे। वहाँ पर जाने के बाद ये देखो कितने सारे प्रोग्राम है। फॉर एग्जांपल मेरा है अभी Power Engineering, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब इसमें देखो ये है टू ईयर का प्रोग्राम है, मैकफेल स्कूल ऑफ एनर्जी इसका फैकल्टी है, मतलब जो कि है। फिर आप व्यू प्रोग्राम पे जाके देखो आप कितनी डिटेल यहाँ से निकाल सकते हो। तो डिप्लोमा है, प्रोग्राम लेंथ टू इयर्स है, international applicants accepted, P G W P भी आपको मिलता है इसमें।
ठीक है, फिर आप बस नीचे जाते जाओ, देखो कितने सारे सेक्शन है यार। इसमें आपको क्या है, आपको सारे इंटरनेशनल एप्लीकेंट्स अलाउड हैं कि नहीं है, वो सब मिल जाएगा। ओवरव्यू क्या है course का, जैसे for example two year power engineering technology diploma, इसको आपके क्या है, obtain you third class power engineering certification. तो हमारे जो मेरा जो प्रोग्राम है Power Engineering का, उसमें क्लासेस होती हैं fourth class, third class, second class, जितनी ऊपर जाते हैं तो उतनी मतलब सीनियोरिटी आती है, ठीक है। तो ये सारी डिटेल आपको देखो कितनी सारी चीज़ें यहाँ पर जो है मिल सकती हैं। थर्मोडाइनेमिक्स है, लॉज ऑफ हीट है, मतलब ये सारी सब्जेक्ट्स की नॉलेज है देखो। फिर यहाँ पे एब्सा एक जो बॉडी होती है वो कुछ एग्जाम कंडक्ट करती है, ठीक है, आपको थर्ड क्लास Power Engineering का सर्टिफिकेशन देने के लिए। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन भी यहीं पर है। और इसके बाद आप इससे क्या क्या कर सकते हो वो देखो, इसके आप क्या क्या है, मतलब स्किल्स आपके पास क्या क्या होनी चाहिए, क्या क्या you need, and जितनी भी इंफॉर्मेशन है देखो कितनी है। सम एम्प्लॉयर्स मेरे को कलर ब्लाइंड टेस्टिंग, तो कितनी मतलब देखो वो है, कितनी डिटेल नॉलेज है भाई, कितनी डिटेल नॉलेज आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो आगे देखो एकेडमिक पाथ क्या रहेगा, ठीक है। Graduates of this program can prepare to write the required ABSA exam to achieve their second and first class, taking our flexible continuing education policies. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको वेबसाइट से मिल रही है, तो वेबसाइट पे जाके आप जरूर चेक करो जिस भी प्रोग्राम की आपको करनी है। फिर क्या क्या सर्टिफिकेशंस हैं, ये हो गया। फिर एक आता है डाउनलोड प्रोग्राम इन्फो, इसमें और डिटेल आपको मिल जाएगी। फिर है अपॉर्चुनिटीज़ क्या क्या है, ninety percent graduate employment rate, ये सेट क्लेम करता है, सेट का डेटा ऐसा बोलता है, और जो कि सच्चाई भी है, जितने भी लोग ग्रेजुएट होते हैं ना सभी को जॉब मिल जाती है। इतनी एवरेज सैलरी है, ये एनुअल होती है विदाउट टैक्सेस, बिफोर टैक्सेस होती है सिर्फ हज़ार डॉलर। फिर उसके बाद में भी आप और भी देखो कितनी सारी चीज़ें हैं, कोर्सेज क्या क्या होते हैं देखो इसमें, इसमें दिखाता है कि इतने क्रेडिट्स हैं, इतने कोर्सेज हैं कंप्लीट करने के लिए, two years with two semester each year, तो मतलब फोर सेमेस्टर ही आपको पता चल गया। तो ये आपके सब्जेक्ट्स है, सेमेस्टर वन क्या है, सेमेस्टर टू क्या होने वाला है, सेमेस्टर थ्री क्या होने वाला है। तो ये है आपकी नॉलेज जो आपको फ्री में वेबसाइट से मिल रही है। क्या क्या रिक्वायर्ड कोर्सेज हैं, ये सारे कोर्सेज हो गए जो जो हैं आपके पास। फिर एडमिशन रिक्वायरमेंट क्या है, एजुकेटेड इन कनाडा उनके लिए ये है, और आउटसाइड के जो internationalstudents उनके लिए ये सारी एजुकेशन है। तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्या है वेबसाइट से मिल रही है। इनटेक्स कौन से कौन से अवेलेबल है, देखो अवेलेबल इनटेक्स, तो फॉल का, विंटर का, ये सारे देखो क्या इनकी डेडलाइन है, इंटरनेशनल की क्या है, डोमेस्टिक की क्या है, सारी इन्फॉर्मेशन तो आपको यहाँ पे मिल ही रही है। कॉस्ट क्या क्या है देखो, ये डोमेस्टिक स्टूडेंट की कॉस्ट है सोलह हज़ार डॉलर और इंटरनेशनल स्टूडेंट की कॉस्ट आपको देख के हिल जाओगे फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर, कितने, three times, around three times है। मतलब क्या क्या फीस है वो आपको फीस स्ट्रक्चर भी सारा पता चल रहा है एडवांस में, तो वर्थ इट है चेक करना, ज़रूर चेक करो। बुक्स एंड सप्लाईज क्या क्या है ये सब यहाँ पे है ही।
तो ये आपकी प्रोसेस है पूरी कि कैसे है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो क्या इनके जैसे कॉन्टैक्ट्स होते हैं स्कूल के या ईमेल होती है, इन पे आप ईमेल करो और वहाँ से अपनी इन्फॉर्मेशन निकालो। तो ये तो आप हमेशा कर सकते हो। ये हो गया पहला तरीका, वेबसाइट पे जाके मैंने जो अपने प्रोग्राम का बताया। अब इससे अलग बात करेंगे कि आपको रिसर्च करनी है calgary के बो वैली में, फॉर एग्जांपल बो वैली कैसा है, तो बो वैली का आपको सिंपली क्या करना है, जाके गूगल पे बो वैली लिख देना है, बो वैली, ठीक है। बो वैली लिख के आप क्या करोगे, सीधे वेबसाइट आ जाएगी उनकी, ये वेबसाइट आ गई। सेम चीज़ बो वैली पे जाके क्या करना है, प्रोग्राम्स एंड कोर्सेज, इस पे गए, ये देखो ये सारे इनके जितने भी प्रोग्राम है ना, सारे प्रोग्राम यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे आपको बिजनेस रिलेटेड है या हेल्थ एंड वेलनेस रिलेटेड है या टेक्नोलॉजी फॉर एग्जांपल, जितने भी देखो ये इनकी फील्ड्स हैं। तो let's say technology में हम जाते हैं तो क्या क्या course अवेलेबल है क्या नहीं है, वो आपको सारी डिटेल यहाँ पर मिल जाती है। फॉर एग्जांपल ये डिप्लोमा है, ये सर्टिफिकेट है, ये सर्टिफिकेट है, ये डिप्लोमा है। तो फॉर एग्जांपल ITS ये काफ़ी पॉपुलर है, ITS काफ़ी पॉपुलर है, तो इसके बारे में जानना तो इस पर आप क्लिक करके सेम चीज़ है, इन्फो सेशन जो भी है इनका, देखो स्टार्ट डेट क्या है, कितनी टर्म्स हैं, डिलीवरी कैसी है, ट्यूशन फ़ी कितनी है, इंटरनेशनल के लिए इतनी है, 43,000, डोमेस्टिक के लिए इतनी है। तो सारी चीज़ें तो आपको यहाँ पे पता चल ही रही हैं। प्रोग्राम का डिस्क्रिप्शन वो सारा देखो यहाँ पे मिल ही जाएगा, ये सब मिल रहा है आपको। एडमिशन रिक्वायरमेंट क्या क्या है, इंग्लिश की क्या रिक्वायरमेंट है, लैपटॉप की क्या स्पेसिफिकेशन है, तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्या है ना सिर्फ वेबसाइट से मिल जाएगी। तो ये चेक करो। पर सेम एग्जांपल, सेम आप यूनिवर्सिटी ऑफ calgary का जो है उसकी वेबसाइट पे जा सकते हो, जैसे university of Calgary, university of Calgary की वेबसाइट आ गई है, इनकी भी आप वेबसाइट पे जाओ, वेबसाइट पे जाके फ्यूचर स्टूडेंट्स पे जैसे आप गए तो अंडर ग्रेजुएट एक्सप्लोर प्रोग्राम्स, ये देखो ये ऑप्शन है, एक्सप्लोर प्रोग्राम्स पे आप जाके जो भी आपकी इच्छा है, मतलब जो आपके इंटरेस्ट हैं, अलग अलग स्कूल आ जाएंगे, school of technology, school of business, school of hospitality, तो सारे सारे तो आपको आ ही जाते हैं। तो फॉर एग्जांपल एक्सप्लोर प्रोग्राम्स पे हमने क्लिक कर दिया, तो जैसे तो देखो अंडर ग्रेजुएट के जो प्रोग्राम्स है वो एक्सप्लोर करें तो देखो अभी हम यहाँ पे आ गए हैं। ये थोड़ा सा अपना ये जानवर चला जाए फिर आ जाएगा। देखो फैकल्टीज़ कितनी, देखो ये है faculty of law, nursing, social work, business, engineering. तो आपको जो भी फील्ड डिसाइड करनी है, फॉर एग्जांपल इंजीनियरिंग, तो इंजीनियरिंग में जाके फिल्टर पे क्लिक करो, ठीक है। तो ये देखो ये आ गई सारी, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग क्या है, केमिकल क्या है, सिविल क्या है, तो सारी चीज़ें क्या है आपको जितने भी course है ना इंजीनियरिंग के वो आपको यहाँ पर मिल गए, ठीक है। सबकी आपको डिटेल मिल जाएगी, कौन सा प्रोग्राम कितनी लेंथ का है, कैसे होने वाला है, तो वो सारी डिटेल आपको मिलेगी। तो वेबसाइट पे जाके ज़रूर चेक करो, हर एक कॉलेज की वेबसाइट पे इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होती है। तो ये है आपके course से रिलेटेड। फिर इसके बाद आ जाता है दूसरा एक ऑप्शन, जिस पे हम पैसों की बात करेंगे कि किस course में, किस प्रोफेशन में आप कितने पैसे कमा सकते हो, क्या फ्यूचर prospect होने वाले हैं, किस प्रोविंस में इसका ज़्यादा स्कोप है, तो उस पर भी बात करते हैं। मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि फॉर एग्जांपल मैं अपने प्रोफेशन का ही बताऊंगा, उससे आप रिलेट करके अपने जो भी आपका फ्यूचर गोल है उससे आप अपना अच्छे से रिसर्च कर सकते हो। मैं अपने अपने मैं भी अपने प्रोफेशन के बारे में आपको बताता हूँ कि आपको गूगल पे जाना है, सिंपल लिखना है job bank Canada, job bank Canada, ठीक है। जॉब बैंक कनाडा पे जाके आपको सर्च करना है। जॉब बैंक पे गए, इस पे आपको जाके लेबर मार्केट इन्फॉर्मेशन पे जाना और फिर आपको जॉब प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। जैसे आप जॉब प्रोफाइल पे क्लिक करोगे तो इस पे जैसे जॉब टाइटल मैं अपना डाल दूंगा Power Engineer, इसमें मैंने लिख दिया Power Engineer. तो Power Engineer का पूरे कनाडा में क्या स्कोप होने वाला वो आपको यहाँ से पता चल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने Power Engineer पे क्लिक किया तो देखो ये भाई बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता है। कनाडा में जो नॉक कोड होते हैं ना, हर एक हर एक एम्प्लॉयमेंट को, हर एक जितने भी आपके प्रोफेशन है, सारे रोजगार जितने भी यहाँ पे जितने भी काम धंधे हैं, सबके एक नॉक कोड होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया में grade A, grade B, grade C, grade D, ऐसे जो ग्रेडिंग होती थी ना, ऐसे यहाँ पे नॉक कोड के अकॉर्डिंग क्लासीफाई करते हैं। फॉर एग्जांपल Power Engineer का जो है नॉक कोड nine two one double zero है। अब इसके बारे में ये तो होगी इसकी समरी डिस्क्रिप्शन कि क्या ये प्रोफेशन है एक्चुअल में। Operate, maintain reactor, turbine, boiler, electrical system, बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है जो भी आपको यहाँ पे बताई जाती है ना, बिल्कुल ठीक है वो, क्योंकि मैं इसको फॉलो करता था पहले भी और अभी मैं जैसे देख रहा हूँ ना मेरा प्रोग्राम खत्म होने के बाद, तो मेरे को सारी इन्फॉर्मेशन इनकी बहुत अच्छी लगती है, जेन्युइन लगती है। तो इससे आप इन्फॉर्मेशन निकालो क्या क्या इसकी रिक्वायरमेंट है। देखो व्यू जॉब रिक्वायरमेंट, ये आपको जॉब लेने के लिए आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट है। तो देखो this is what you typically need for the job. Power Engineer Nova Scotia अलग अलग है ना, अलग अलग प्रोविंस के अलग अलग यहाँ पे आपको बताए जाते हैं। फॉर एग्जांपल alberta का, alberta के लिए क्या है, एब्सा। देखो ये बॉडी जो मेरी कॉलेज की वेबसाइट पे मेंशन थी वो यहाँ पर भी मेंशन है। तो एब्सा जो बॉडी है वो रेगुलेटरी बॉडी है जो आपको क्या है सर्टिफिकेशन देती है, टिकट देती है, Power Engineer का सर्टिफिकेशन लाइसेंस मिलता है। तो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है हर एक प्रोविंस के बारे में। देखो बीसी का ये है, मैनिटोबा का ये है, न्यू ब्रंसविक, तो सारे प्रोविंस का क्या क्या उनकी रेगुलेटरी बॉडी है वो आपको यहाँ पे मिल रही है। और इसके बाद अगर आपका फिर सवाल आएगा कि भाई इसके ये तो होगी समरी, ये होगी इसकी समरी। अब इसके बाद डिस्क्रिप्शन की जॉब का डिस्क्रिप्शन इसका कैसा है, तो क्या इसके डिस्क्रिप्शन है, क्या इनकी ड्यूटीज़ है, वो देखो सारी यहाँ पे इनकी ड्यूटीज़ आ गई, ठीक है। और रिलेटेड जॉब टाइटल, ये सारे इनके रिलेटेड जॉब टाइटल है। आप है ना इन सारे जॉब टाइटल्स को लेके इनको आप LinkedIn पे या इंडीड पे जब डालोगे तो वहाँ पर आपको क्या है इनसे रिलेटेड जॉब पोस्टिंग मिल जाएगी और उनकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, उनकी क्या एजुकेशन रिक्वायरमेंट है, क्या लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट है, वो सारी चीज़ें आपको जरूर मिल जाएंगी। तो बहुत काम की चीज़ है। फिर उसके बाद आ गया आपका wages. Power Engineer की अभी सैलरी कितनी होती है, कितने पैसे कमाते हैं।
ये सच्चाई है, मैंने जो अपना देखा ना, सच्चाई है, कोई झूठ नहीं है। जितना मेरी एक्सपेक्टेशन थी पहले वैसा ही कुछ है। फॉर एग्जांपल मैं alberta में रहता हूँ, तो alberta का आप देखो लो है 32, मीडियन 55 डॉलर पर आवर और हाई है 75 डॉलर्स पर आवर, और सारे प्रोविंस की अलग अलग दी हुई है। तो ये कि इनके सर्वे जो होते हैं ना, सर्वे पे बेस्ड है और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है। अब alberta की बताऊँ 32 जो इन्होंने बोली है, तो फोर्थ क्लास Power Engineer की सैलरी लगभग इतनी होती है, मतलब स्टार्टिंग फोर्थ क्लास को है ना 27-28 से लेके 35-40 डॉलर्स तक स्टार्टिंग सैलरी मिलती है फोर्थ क्लास Power Engineer को। थर्ड क्लास को up to 45-50 dollars per hour. Second class third के बाद तो जो 75 दिया हुआ ना, ये आपका सेकंड क्लास या फर्स्ट क्लास जो Power Engineer होता है उसकी ये सैलरी यहाँ तक जा सकती है। तो इसको आप ज़रूर देखो, पैसे किस प्रो-, किस प्रोफेशन में कितने हैं, इस पर आप नर्स डालोगे तो नर्स का भी आ जाएगा, जो भी प्रोफेशन है इसमें डालो और पूरा आ जाता है। तो यह हो गया आपका। और इसको जितना एक्सप्लोर करोगे ना आप इस वेबसाइट को जितना एक्सप्लोर करोगे उतनी आपकी जो है और ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। अब ये होगी पैसों की बात। अब फिर इसके प्रोस्पेक्ट देख लेते हैं कि इस प्रोफेशन का आने वाले 3 सालों में कनाडा में कैसा इसका, कैसी ग्रोथ है, कैसी इसके क्या क्या ऑप्शंस हैं, कैसा लग रहा है मतलब। तो फॉर एग्जांपल ये इसके लेजेंड्स हो गए। अब alberta में है इसके good 4 star out of 5, 4 star है। बीसी ब्रिटिश कोलंबिया में भी 4 है। और ये सच्चाई है, मैं जो देखता हूँ ना, जो मेरी नॉलेज है ये सही है, ये डेटा गलत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल जिसमें अनडिटरमिंड है नुनावुत, नुनावुत जो प्रोविंस है या नॉर्थ वेस्टर्न टेरिटरी, ये हो गया आपके बिल्कुल आउटवर्ड प्रोविंस जहाँ पे इतनी जनता नहीं रहती, जहाँ पे इतनी इंडस्ट्री एस्टेब्लिश नहीं है। तो ये बिल्कुल सच्ची बात है, वहाँ पर नहीं होगी इन, इन इस प्रोफेशन की वहाँ पे ग्रोथ नहीं है, वहाँ पे पावर प्लांट्स नहीं है, वहाँ पे इंडस्ट्री नहीं है। तो ये बिल्कुल सच्ची बात है, ये झूठ नहीं है। तो ये हो गया आपका। इसके बाद आप जाओगे जॉब्स में। जॉब्स में आपको वो मिल जाती है कि कहाँ पर कितनी जॉब पोस्टिंग alberta में। तो ये डेटा थोड़ा ऊपर नीचे है क्योंकि एक्चुअल जॉब जो है ना वो आप LinkedIn पे, इंडीड पे जाके चेक कर सकते हो। फिर क्या रिक्वायरमेंट्स है इस जॉब के लिए, वो यहाँ पर है कि ये सेम है जो हमने पहले चेक करी थी ना, वो ये सब वही है। फिर आगे स्किल्स जो आपके रेज्यूमे में हेल्प करती हैं कि आपको क्या क्या चाहिए Power Engineer के लिए। आपको क्या है, ये सारी स्किल्स देखो, ये सारी आपकी स्किल होनी चाहिए। ये देखो, ये, ये वो की टर्म्स हैं, की वर्ड्स हैं जो आपके रेज्यूमे में हेल्प कर सकते हैं आपको। ये देखो, ये सारी attention to detail, analytical thinking, social orientation, active learning, independence, innovativeness, ये सारी स्किल्स आपके पास होंगी तो आपका उतना ही अच्छा क्या है होने वाला है आपका रेज्यूमे। इंटरेस्ट क्या क्या होने चाहिए इनके, रियलिस्टिक, इन्वेस्टिगेटिव, मतलब कितनी हेल्पफुल है, कितनी ज़्यादा नॉलेज है। आप ये देखो ना, तो हर एक प्रोफेशन का यहाँ पर है, बिल्कुल ज़रूर चेक कर सकते हो। अब आपको दोबारा चेक करना है तो सर्च में जाओ दोबारा से और यहाँ पे दोबारा ऑक्यूपेशन का नाम लिख दो और दोबारा से सर्च करो, फिल्टर लगाओ, प्रोविंस के लगाओ, जैसे भी आपको इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिलेगी। अभी बात कर लेते हैं कि आपने रिसर्च अपनी जॉब बैंक से कर ली, कॉलेज की वेबसाइट से कर ली, अभी आपको चाहिए कि भाई एक्चुअल में जो आदमी इस चीज़ में काम कर रहा है, ये तो आपको मिलेगी रीडिंग से इन्फॉर्मेशन, एक्चुअल एक्सपीरियंस नहीं मिला, ये आपको रीडिंग से मिलेगी। अभी आपको ये भी होना, ये भी होगा आपको कि है ना एक्चुअल में जो है रीडिंग से अलग कैसा एक्सपीरियंस है। जो लोग एक्चुअल में इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं दो साल से, पाँच साल से, या जो रिसेंट ग्रेजुएट हैं, अब आप चाहोगे कि उनका भी पता चले कि वो क्या कर रहे हैं, वो कितने पैसे कमा रहे हैं, या उनका करियर कैसा है इस प्रोग्राम के बाद, ये पढ़ाई करने के बाद। तो उसके लिए आपको मैं बताऊंगा कि आप LinkedIn पे जाओ, LinkedIn पे एक्चुअल जो इंडस्ट्री में जो लोग हैं, जो उस फील्ड में एक्चुअल में काम कर रहे हैं, उनके साथ आप कनेक्ट करो। कैसे है वो आपको बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल Power Engineer से आपको india में बैठे बैठे अगर किसी से कनेक्ट करना है तो क्या करेंगे, जो वेबसाइट LinkedIn पे आप गए, LinkedIn पे जाके अभी फॉर एग्जांपल सर्च में आपको सिंपली जाके Power Engineer लिख देना है, Power Engineer, ठीक है। Power Engineer पे जाके आपको फिल्टर लगा देना लोकेशन का। तो आप Power Engineer सर्च करने के बाद क्या है, ऑल फिल्टर्स पे जाओ। ये लैपटॉप का बता रहा हूँ मैं, सेम ऐसा ही उसमें भी होगा। तो लोकेशंस पे जाके ना, फॉर एग्जांपल आपको alberta में देखने हैं कितने Power Engineer क्या है, क्योंकि आप alberta का प्लान कर रहे हो तो alberta में जाना है और शो रिजल्ट्स कर देना है। अब ये देखो, ये सारे जो वो लोग हैं जो कि Power Engineer हैं ऑलरेडी, कंपनी किस किस कंपनी के साथ हैं, देखो सारे ये लोग Power Engineer हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपली इनको कनेक्शन रिक्वेस्ट भेज देनी है। भेजने के बाद जैसे आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो जाती है, आप उनसे फिर अपना जो भी आपके क्वेश्चन है कि मैं है ना नया, कि मैं प्लान कर रहा हूँ canada आने का, और क्या आप मेरे को प्लीज़ गाइड सकते हो कि how is Power Engineer profession. जब उनको आप ये पूछोगे तो कोई दूसरे की है ना ऐसे हेल्प कर देते हैं, ऐसा ना कोई क्यूरियस सच में कोई अगर इंटरेस्टेड होता है लोग, कोई सीखना चाहता है तो उसको ज़रूर हेल्प हो जाती है इन चीज़ों से। तो ये आपको मेथड है, तरीका कि आप एक्चुअल में जो लोग इंडस्ट्री में है ना उनसे आप कनेक्ट करके चैट पे जाके उनसे एक्चुअल में चैट करो, आपके जो क्वेश्चन है उनसे एक्चुअल में पूछो। ये आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ना कि उसके कि youtube पे जो कोई बिजनेस का बंदा उससे आप Power Engineer के बारे में पूछ लोगे तो वो हेल्प नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको है कि पेट्रोलियम course कैसा है, कि पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, तो आप क्या करोगे, पेट्रोलियम इंजीनियर पे जाके पेट्रोलियम इंजीनियर सर्च करो। अब जो लोग पेट्रोलियम इंजीनियर में काम कर रहे हो वो आपको यहाँ पे आ जाएंगे। फिल्टर लगा दो, जैसे for example, for example alberta का, तो alberta पे जाके शो रिजल्ट्स। तो अभी ये आपके सारे आगे, जैसे Vivek Kawa petroleum engineer Calgary Alberta, petroleum engineer data analyst BSc, Neel Bhatt petroleum engineer SAIT. तो ये सारे क्या हैं, इतने आपको रिजल्ट आ जाएंगे। जो भी आपको इंडस्ट्री में जाना है, जिस भी इंडस्ट्री में जाना है उस पर क्लिक करो, कनेक्ट करो उनको, कनेक्शन रिक्वेस्ट भेजो और आप जैसे कनेक्ट हो जाते हो फिर उनको आप मैसेज करो अपना एक अच्छे से पोलाइट वे में, बहुत अच्छे तरीके से आप उनको मैसेज करो, अपनी क्वेरी भेजो। इंडस्ट्री में जो लोग हैं वो आपको बताएंगे, बिल्कुल जेन्युइन आपको आंसर मिलेगा। और जितनी भी आपके दिमाग की भड़क थी, जो भी आपका स्ट्रेस था, और आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी एक्सपर्ट से मिलेगी, जो या तो जॉब कर रहे हैं या स्टडी कर रहे हैं, उनसे अच्छा तो कोई बता नहीं सकता सेम प्रोग्राम से। आज की वीडियो में यही था कि कैसे आप अच्छी रिसर्च कर सकते हो, कैसे आप स्कैम से, गलत इन्फॉर्मेशन से, आधी अधूरी नॉलेज का शिकार होने से बच सकते हो। हो सकता है आपको हेल्पफुल लगी होगी इन्फॉर्मेशन। अगर इन्फॉर्मेशन बढ़िया लगी तो जो भी लोग इसकी नीड में हैं, जिन भी लोगों को इसकी की ज़रूरत है इस इन्फॉर्मेशन की, उनको प्लीज़ आप शेयर कर सकते हो। और ऐसी ही वीडियोस के लिए, इन्फॉर्मेशन के लिए आप प्लीज़ सब्सक्राइब करो चैनल को। अपने कमेंट्स में थोड़ा बताओ कि क्या और टॉपिक्स कवर कर रहे हैं, तो धीरे धीरे सारे टॉपिक्स पे वीडियो बनेगी। जितना भी अपने को टाइम मिलेगा, अपना टाइम निकाल के मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। कमेंट्स का रिप्लाई जैसे टाइम मिलेगा, एक दिन दो दिन बाद ज़रूर कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा। ठीक है, जब तक के लिए अपना ध्यान रखो, अच्छी सेहत में बने रहो, अपनी नॉलेज पे काम करो। मिलते हैं आगे आने वाली वीडियो में।